तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास Fuel Cell Vehicle। सबसे पहले तो हम देखते हैं Fuel Cell क्या होता है। आपने बैटरी सुनी होगी। बैटरी क्या करती है, केमिकल फॉर्म में करंट को स्टोर करके रखती है, ठीक है। तो अगर उसके कंपैरेटिवली हम Fuel Cell को देखें तो ये भी कुछ वैसे ही वर्क करता है, केमिकल रिएक्शंस के ज़रिए ही हमें करंट प्रोवाइड करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोवाइड करता है, पर ये अपने अंदर स्टोर नहीं करता। जैसे ही हम इससे इसको फ्यूल की इनटेक देते हैं तो ये हमें आउटपुट के तौर पे जो है इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोवाइड करता है, ठीक है। अब बैटरी में क्या होता है कि वो रिएक्टेंट्स को अपने इलेक्ट्रोड्स के पास ही या एक ही कंटेनर में स्टोर करता है। उसके कंपैरेटिवली ये जो है अपने रिएक्टेंट्स को इलेक्ट्रोड्स से बाहर स्टोर करता है। अब इसमें देखिए रिएक्टेंट क्या है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। इलेक्ट्रोड्स हमारी एक ये रही कैथोड, एक ये रही एनोड, उससे बाहर है, मतलब कहीं और स्टोर किया हुआ है हमने किसी और फॉर्म में। तो चलिए डायग्राम में इसकी वर्किंग समझते हैं। इसमें हमारे पास यहाँ पे है एनोड, यहाँ पे है कैथोड, तो ये क्या होगा इसके इलेक्ट्रोड्स। यहाँ पे हमने एक कैटालिस्ट यूज़ किया है, यहाँ पे एक कैटालिस्ट यूज़ किया है, सेंटर में हमने रखा है इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है। तो एक तरफ से हम हाइड्रोजन को इनटेक देंगे, एक तरफ से हम ऑक्सीजन को इनटेक देंगे, ठीक है। जैसे ही हाइड्रोजन कैटालिस्ट से पास करेगी तो ये प्रोटॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स में स्प्लिट हो जाएगी, ठीक है। तो जो प्रोटॉन्स हैं वो इलेक्ट्रोलाइट में से पास होकर कैथोड की तरफ जाएँगे और जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो अपना रास्ता बदल लेंगे और वो बाहर से होते हुए जाएँगे कैथोड तक। अब इनको कैथोड तक पहुँचने से पहले अगर हम यूज़ कर लेंगे तो ये हमें करंट प्रोड्यूस करके देंगे, मतलब इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो हमें मिलेगी Fuel Cell से वो हमें इलेक्ट्रॉन्स से मिलेगी, ठीक है। अगर ये कैथोड के पास पहुँच गए, that means या हमने यूज़ करने के बाद जैसे इसको इसके कैथोड के पास भेजा तो क्या होगा, ये ऑक्सीजन के साथ मिलके वाटर बनाएगा, पानी बनाएगा, ठीक है। अब इसमें से एक तरह से हम इसका एग्जॉस्ट मान लेते हैं कि Fuel Cell का एग्जॉस्ट क्या निकलता है, वाटर। तो इस तरह से हमारा Fuel Cell जो है वो वर्क करता है। अगर मान लीजिए हमारे पास इलेक्ट्रिकल व्हीकल ही है, ठीक है, उसमें हम बैटरीज की जगह Fuel Cell यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हमें तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी चाहिए, बैटरी के स्थान पे हमें Fuel Cell से मिल जाएगी, हमें तो मोटर ऑपरेट करनी है, तो उसे हम Fuel Cell Vehicle कह देते हैं।